जय हिंद वॉरियर्स। जैसा हम लोगों ने बात किया था कि पेपर किस तरीके आने वाला है, बहुत डर था आपके अंदर। मैं बार बार आप सभी से कहता था कि भैया एनडीए केवल डराता है, पेपर बहुत आसान होता है। इतना समझ लीजिए आप कि जिस लेवल का पेपर आया है, जो पुराने बच्चे हैं जिन्होंने टेन इयर्स का पेपर लगा लिया होगा, तो बेटा 40 से 45 क्वेश्चन ऐसा है कि आपका उसमें सीधा कॉपी कट पेस्ट हो गया है। मतलब इतना आसान पेपर बेटा आप सभी का, इतना आसान पेपर आप सभी का आया है कि अब मैं क्या बताऊं आपको कि आप खुद बिलीव नहीं करोगे यार कि एनडीए में इतना इंतजार करने के बाद, भाई छः महीने के बाद आपको इंतजार करना पड़ा, छः महीने के बाद आपका पेपर हो रहा है। जो पेपर बहुत पहले हो जाना था, तीन चार महीने पहले, वो आज हो रहा है। उसके बाद पेपर इतना आसान दे दिया उन्होंने। बहुत सारे सवाल, बड़ा अच्छा लग रहा है कि बहुत सारे क्वेश्चंस कि सीधा सीधा जो क्लास में डिस्कस किया गया था, जो मैंने अभी ट्रिक्स बताए, ट्रिक्स तो क्लास में बहुत सारी मैंने लिखाई थी, बच्चों को प्रैक्टिस भी कराया था, बट जो ऑनलाइन में भी हमने दस दिन पंद्रह दिन पहले पढ़ा बेटा, उसमें से पच्चीस तीस सवाल सीधे सीधे ट्रिक्स पे रखे हुए हैं। तो बहुत ही कह लीजिए, मैं दिल मेरा खुश हो गया जब मैंने पेपर देखा तो। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, अभी दूसरा पेपर आपका होने वाला है, तो दूसरा पेपर जब जाइएगा देने के लिए आप, तो थोड़ा सा सावधानी बरतिएगा। क्यों? क्योंकि पहला पेपर आसान है, नो डाउट, आप टफ नहीं कह सकते हो, मॉडरेट से थोड़ा नीचे, मॉडरेट से नीचे इसलिए हो गया, देखिए जो मैंने कहा था चालीस से पैंतालीस आसान आता है, पचास से पचपन मीडियम आता है, और कुछ सवाल छोड़ने वाले इसमें भी हैं, इस पेपर में भी जो आज आपका हुआ है उसमें भी कुछ क्वेश्चन छोड़ने वाले हैं बेटा। लेकिन अगर आप पूरे पेपर को जैसे मैंने प्लानिंग से बताया था करोगे तो आसान इसलिए हो गया कि लास्ट टेन इयर्स के क्वेश्चन सीधा सीधा कहीं कॉपी कर दिया है, और जब पंद्रह बीस सवाल आपके रटे रटाए मिल जाते हैं तो आपका पेपर सोच लीजिए कितना आसान। कैलकुलस जितना हमने सोचा था कि इतना आसान कैलकुलस दे देगा, हो ही नहीं सकता है। मतलब जितने हम लोगों ने बेटा फॉर्मूले पढ़े, जितने ट्रिक्स पढ़े, वो ट्रिक्स पे पूरे सवाल दे दिया कैलकुलस का। आप डेफिनेट इंटीग्रेशन देख लो, एक आया था एरिया अंडर द कर्व, उसका भी मैंने शॉर्टकट लिखा था एक सवाल, वो भी उस पर हो गया। इनडेफिनिट देख लो, एक शॉर्टकट लिखवाया था, उस पर आ गया। आप देख लो लिमिट का सीधा सीधा सवाल, मतलब जो कैलकुलस का पोर्शन था और टू डी का पोर्शन था, कैलकुलस और टू डी थ्री डी वेक्टर अगर आप उठा के देख लो, ये इतना आसान कर दिया है, इतना आसान कर दिया है। मैंने पेपर को पूरा एनालाइज किया है तब मैं आपके सामने आया हूँ, इसीलिए थोड़ा सा समय लग गया मुझे अच्छे से प्रॉपर देखने में पेपर को, ठीक है। तो आधा घंटा तो सवाल को देखने में लग ही जाता है, और पेपर थोड़ा सा हमारे पास लेट पहुंचा था, इसलिए मैं आपके सामने अब आ गया हूं। लेकिन ध्यान रखना, अगले पेपर में गलतियां मत करना। अगर इस पेपर में आपका पचास सवाल, पचपन सवाल, साठ सवाल है तो ठीक है, ओके है, हर बार ऐसे एनडीए में होता है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है कि आसान है तो कट ऑफ साठ क्वेश्चन चला जाएगा, नहीं। अगर आप कम से कम पचपन पचास किए तब भी कोई दिक्कत नहीं है। सेकंड पेपर को अच्छे से अटेम्प्ट करिएगा, दिमाग अच्छे। लेकिन मुझे उम्मीद है जो मेरे पढ़ाए हुए बच्चे हैं, जो यहाँ के स्टूडेंट्स हैं, उनका स्कोर पैंसठ और सत्तर प्लस होगा। जो अच्छे बच्चे थे, जिसमें कई सारे बच्चे हैं, अब नाम लेना इतना समय नहीं है, वो बच्चे पक्की बात मैं कह रहा हूँ अस्सी के ऊपर स्कोर करके आए होंगे। बहुत सारे बच्चे तो नाइन्टी प्लस भी जा सकते हैं, क्योंकि पेपर और प्रैक्टिस सेट जो हम लोग कराए थे उस प्रैक्टिस सेट पेपर का पूरा मिला हुआ क्वेश्चन मिल गया। तो हम लोग बिना समय वेस्ट किए हुए कुछ सवाल आपको दिखवाते हैं। आप यार कहोगे यार सर आप ये तो एनडीए का पेपर लाए ही नहीं हो, ये तो हम लोगों ने यहाँ पे कई बार लगाया था, वही सवाल आए हुए हैं। तो देखिए जो मैंने आपको पैटर्न कराया था बेटा, वो पैटर्न इस तरीके का मैं लेकर चला था कि किसी भी लेवल पे अगर किसी भी टाइप का क्वेश्चन आए तो आप गड़बड़ ना करो किसी भी लेवल पे। तो मेरे पास कुछ सवाल है, अभी देखो पूरा तो आपको मैं समय नहीं दूंगा क्योंकि आपका पेपर है, मैं ज़्यादा समय नहीं लूंगा, लेकिन बस थोड़ा सा आपका कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए बहुत सारे इंपॉर्टेंट सवाल हैं, आपको मैं पेपर दिखा देता हूं। और शाम को सभी बच्चे ध्यान रखिए, शाम को आज लाइव सेशन है पूरे जीएस का भी, इंग्लिश का भी, मैथ्स का भी। तो आप जरूर अगर नए हैं इस चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप इसको बाद में ऑथेंटिक होगा, एक एक क्वेश्चन बहुत प्रॉपर तरीके से जैसे सॉल्व कराया गया है उस तरीके से आपको मिलेगा, जैसे एग्जामिनेशन हॉल में आया हुआ है। तो इतना आसान आसान क्वेश्चन हम लोगों ने कभी इमेजिन ही नहीं किया था कि इतना आसान भी पेपर आ जाएगा। जैसे फॉर ट्रिग्नोमेट्री, एक सिंपल सा ट्रिग्नोमेट्री के कुछ क्वेश्चन उन्होंने लेंदी डाले हैं, ध्यान रखिएगा लेंदी है लेकिन वो लास्ट ईयर के हैं। अगर प्रीवियस ईयर टेन ईयर्स का आपने सॉल्व किया था तो बहुत सारे सवाल वहां, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक ट्रिग्नोमेट्री का उठा लिया, लिखा है इन्होंने cos 17 minus sin 17 upon cos 17 plus sin 17। कितना आसान, एक सेकंड में ये बच्चा क्वेश्चन करेगा। भाई tan थीटा आप जानते हो ये क्या होता है, ये होता है tan 45 और ऊपर माइनस है तो आप माइनस कर देते हो और प्लस है तो प्लस कर देते हो। तो बेटा यहाँ माइनस था तो माइनस करोगे, जो एंगल था आप कॉपी करोगे, इधर देखिए tan थीटा है बालक, ये कैंसिल हो गया तो थीटा की वैल्यू क्या आ गई, आप यहाँ माइनस करोगे तो 28 आ जाएगी, 28 और 17 45 होता है, होता है कि नहीं होता है? कितना आसान, देख कर टिक कर दोगे बी ऑप्शन। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस मैं भी आपको करा रहा हूं, कम से कम 35-40 सवाल बेटा ऐसा है कि आप देख कर टिक कर दोगे, कुछ करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ये सवाल देखिए, अगला अगला क्वेश्चन देखिए फिर। अच्छा मैं मार्कर ढूंढ रहा था, सॉरी इरेजर ये है। चलो, अरे यार तुम लोगों के पास समय नहीं है, अभी तुम लोगों का एंट्री हो जाएगा। और ठीक, देखो अगला क्वेश्चन दिया है eight into cos ten cos twenty cos forty. याद आया कुछ? कितना आसान है, मैंने आपको क्या बताया था, वन अपॉइंट टू की पावर एन होता है, यहाँ साइन की पावर क्या होता है, साइन टू की पावर एन इंटू ए, और नीचे क्या होता है, साइन ए होता है, यही तो होता है। इसका डायरेक्ट जब एंगल उसके डबल हो, मैंने कहा था कॉस के एंगल डबल होते हैं, दस का बीस हो गया, बीस का चालीस, बीस का चालीस हो गया। जब एंगल बेटा डबल हो रहे हैं क्या करना था, ये फॉर्मूला लगाना था। तो एट तो आगे था आपका, है ना, और टू की, टू की पावर कितना है, थ्री, क्योंकि तीन बार है एन, तो नीचे हो जाएगा एट, ये तो हो गया कैंसिल। अब आगे बचेगा साइन टू की पावर एन, मतलब कितना होगा, यहां आएगा टू की पावर कितना, थ्री, तो एट हो जाएगा। और ए क्या है, ए देखो दस है यहाँ पे बेटा, दस है, और नीचे देखिए साइन ए की वैल्यू क्या थी, दस थी, तो ये कितना हो गया, अस्सी हो गया ना, ये हो गया साइन एट्टी बेटा, और नीचे था साइन टेन, साइन टेन। आप खुद ही देखो इसका आंसर क्या है, इससे आसान कुछ मिलने वाला है क्या आपको? आप कैसे सॉल्व करोगे इसको, क्या लिख सकते हो, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, आप ऑप्शन पे जाओगे तो फटाफट आपका आंसर मिल जाएगा। टेन टेन लिखा है, कॉट टेन लिखा हुआ है, ये क्या लिखा है, ये लिखा है भैया कॉस दस लिखा है ना, और नीचे साइन दस है। साइन नाइन्टी माइनस आप टेन करोगे तो sine ninety minus theta, cos theta, cos upon sine, cot ten, मतलब दस से पंद्रह सेकंड लगा बेटा इस क्वेश्चन को करने में। आपको बस ये बात याद होनी चाहिए, तो जो मैंने लिखवाया था ट्रिक में कि अगर कॉस के एंगल डबल होते जाते हैं कितना भी, कुछ लोगों ने डायरेक्ट ये याद कराया था कॉस का एंगल डबल हो तो टू की पावर एन कर दो, ये गलत होता है, हर जगह फॉलो नहीं करता है। इसीलिए मैंने फॉर्मूला लिखवाया था कि ये वो केवल फॉलो करता था जब यहाँ ट्वेंटी, फोर्टी और एट्टी होता, तब होता वन अपॉन एट। ध्यान रखना ये बेसिक बातें, मुझे उम्मीद है कि हमारे बच्चों ने कर लिया होगा, कोई भी दिक्कत नहीं हुई होगी एक परसेंट भी आप सभी को। क्लियर है? ओके, आते हैं आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। देखिए, मतलब मैं खुद बिलीव नहीं कर रहा हूं कि इतना ज़्यादा वेट कराने के बाद एनडीए ने इतना आसान सा सवाल आपसे एग्जाम में पूछ लिया बेटा, इतना आसान सवाल इनको पूछना ही नहीं चाहिए था। आप खुद देखो यहाँ पे ज़रा ध्यान दो, ये देखिए one minus i root three upon one plus i root three, कहा इसका कोणांक बताइए, एंगल बताइए। तो इसमें कुछ बच्चे ऐसा सोचेंगे कि भैया हम यहाँ कुछ ओमेगा ओमेगा स्क्वायर बनाए, ओमेगा ओमेगा स्क्वायर क्यों नहीं बन सकता, क्योंकि यहाँ आगे साइन में माइनस नहीं है इसलिए नहीं बन सकता। अगर यहाँ माइनस करोगे तो ये प्लस हो जाएगा, एक तो बन जाएगा, लेकिन यहाँ माइनस करोगे तो ये भी माइनस हो जाएगा। और माइनस में <clears throat> देखिए अगर इसको आप ओमेगा में बनाना चाहोगे बेटा तो माइनस मल्टीप्लाई कराओगे तो ये प्लस हो जाएगा, तो माइनस वन प्लस हो गया। अगर माइनस मल्टीप्लाई कराए तो यहाँ माइनस माइनस दोनों हो गया, तो माइनस वन माइनस हो जाएगा, तो ओमेगा ओमेगा स्क्वायर का भी केस बन जाएगा, बिल्कुल बन सकता है। दूसरी चीज़ क्या कर सकते थे, अगर इसको अपॉन टू कर दो, अपॉन टू कर दो, जैसे अपॉन टू किया, आप जानते हो कि साइन थीटा क्या, Sine theta plus i sine theta अगर होता, i cos theta, sine theta plus i cos theta, sine theta plus i cos theta की पावर एन, तो एन आगे मल्टीप्लाई हो जाता है। तो इसको साइन में बना लो, ये क्या लिखा है, साइन साठ लिखा है, कॉस, सॉरी ये थोड़ा सा जल्दबाजी हो गई भाई, जल्दबाजी हो गई मुझसे, मतलब इतना आसान पेपर है कि बहुत ज़्यादा एक्साइट में बहुत अलग तरीके का हो गया। देखिए cos theta plus i sine theta बेटा होता है ना, इसकी पावर एन होता है तो एन मल्टीप्लाई, तो इसको कॉस में बना लो। ये क्या लिखा है, कॉस सिक्सटी, ये क्या लिखा है, नीचे टू मल्टीप्लाई कराओगे बेटा साइन सिक्सटी हो जाएगा, नीचे देखिए ये कॉस सिक्सटी है ना, और माइनस में ये क्या है, ये है साइन सिक्सटी। अब इसको ऊपर ले जाओ, माइनस वन ऊपर जाएगा तो माइनस वन हो जाएगा, और माइनस वन अगर मल्टीप्लाई होगा बेटा तो देखिए यहां प्लस था तो ये प्लस रहेगा, और ये ऊपर ले जाओगे तो माइनस वन हो जाएगा। Cos sixty minus i sine sixty है, और जब इसको ऊपर ले जाओगे और प्लस है ऊपर माइनस वन लगेगा तो माइनस यहाँ आ जाएगा, कॉस माइनस थीटा तो कॉस थीटा ही रहेगा, लेकिन sine minus theta minus sine theta हो जाएगा, आप सभी जानते हो। अब देखिए सेम चीज़ है तो एंगल जुड़ जाते हैं, जितने भी ऐसे आपके कॉम्प्लेक्स नंबर लिखे होते हैं, theta one theta two theta three ये सारे लिखे होते हैं, तो ये जुड़ जाता है। तो इसका इसका मिलके हो जाएगा क्या, cos one twenty minus i sine one twenty. तो थीटा क्या है, वन ट्वेंटी, थीटा क्या है बेटा, 120। आप खुद देखिए आपका सी ऑप्शन मिल जाएगा। इस तरीके से कर सकते थे, ओमेगा वाले में केस में कर सकते थे, ओमेगा वाले में भी आपका आंसर आ जाता। वो कैसे करते ओमेगा वाला, देखिए अगर ओमेगा वाला कुछ बच्चों ने अप्लाई किया होगा तो मैं एक बार ट्राई कर लेता हूं, आपके सामने ही करना है तो एक बार मैं ट्राई करता हूं, ठीक है। हो सकता है कि वो विद इन सेकंड आपका आंसर दे दे ओमेगा वाला। देखिए कैसे, आपका था answer one minus i root three upon one plus i root three, minus से ऊपर कराया तो माइनस से प्लस हो गया, ठीक, ये माइनस और ये भी माइनस हो गया। जब माइनस नीचे कराएंगे तो माइनस ऊपर नीचे हम करा सकते हैं बेटा, करा सकते हैं, हमने करा दिया, तो ये भी क्या हो गया, माइनस हो गया, ये माइनस हो गया आपका। तो minus one plus root three i upon two और minus one minus root three i upon two, ये देखिए ये क्या है बालक, ये है आपका ओमेगा स्क्वायर। ये क्या था, ये ओमेगा था, और नीचे वाला क्या है, ओमेगा स्क्वायर। नीचे वाला क्या था, ओमेगा स्क्वायर। तो omega omega one upon omega हो गया। अब ओमेगा की वैल्यू रख के ऊपर ले जाओगे तो वो सेकंड क्वाड्रेंट में चला जाएगा। किसमें, आप देखो आगे प्लस पीछे माइनस, सॉल्व करोगे और सेकंड क्वाड्रेंट में अगर आप देख रहे हो तो 120, देखो 240 आंसर है, 210 है, 120, 60। तो इसी तरीके से आप गेस कर सकते थे भैया तो सेकंड क्वाड्रेंट में जा रहा है तो इसका आंसर सेकंड में केवल 120 है, वही आपका ऑप्शन हो जाएगा। और बाकी मैंने सॉल्व कर ही दिया। आप बेसिक ये देखिए, इससे आसान सवाल कभी आ ही नहीं सकता। Cos theta plus i sine theta और cos theta minus i sine theta बेटा, इसका कहा मॉडुलस बताओ, तो इसका modulus cos theta plus sine square theta, इसका भी कैंसिल होके सेम आंसर वन हो जाएगा। देखो विद इन सेकेंड आप आंसर क्लिक करोगे बेटा। 46 का देखिए कितना आसान, मैं बार बार कह रहा हूं कि पेपर बहुत आसान था, मैंने अभी सारा पूरा मेंशन किया है, बहुत सारे क्वेश्चन लास्ट ईयर के रिपीटेड हैं, बहुत सारे हमारे नोट्स के मिल गए हैं। और जो मैंने आपको ट्रिक्स बताई थी बेटा, ट्रिक्स तो इतनी काम करी है, ये देखिए इससे बेहतर सवाल कहीं मिल नहीं सकता है, लेकिन जो बच्चा पढ़ा है वो विद इन सेकेंड किया होगा इस क्वेश्चन को। कैसा सवाल है, इलिप्स का क्वेश्चन आपके सामने, मान लीजिए, देखिए ये इलिप्स है, ये इलिप्स है भाई, ये सभी बच्चे जानते हैं ये इलिप्स है, ठीक है। इक्वेशन उन्होंने दी है एक्स स्क्वायर, अगर इसको हम ब्रेक करेंगे तो हो जाएगा ऊपर 25 है, नीचे 400 कर दो बेटा, ये 400 कर दो, ले आओ। और 16 वाई स्क्वायर था तो 16 वाई स्क्वायर इक्वल्स टू उधर था 400, तो 400, ये आपकी इक्वेशन है, आपने अभी पेपर दिया है बेटा, ध्यान से सुनिए। यहाँ पे अगर आप देखते हो तो कितनी बार में जाएगा ये, 25 चौका 100 होता है ना, और ये 400 है तो कितना हो जाएगा, 25 एक कम 25 और बचा कितना, 15 बच गया आपका ना, 25 और 15, 15 150 हो गया, तो 25 छक्का डेढ़ सौ, सोलह हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, सीधा सीधा। और यहाँ पे अगर आप 16 के देखोगे तो 16 टू जा 32, कितना बचा 8 और सोलह अस्सी, सोलह पंचे अस्सी, ये हो गया। तो ये एक्स स्क्वायर अपॉन, ध्यान से सुनिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कराया हुआ है आपके एनडीए में आया हुआ क्वेश्चन था। ये 16 है plus y square upon 25 है इक्वल्स टू 1, ये 16 है और ये 25 आ गया, ये 25 अपॉन 400 है, ये 14 अपॉन 400 है, 16 अपॉन, तो ये सीधी सी बात है, इसकी वैल्यू ज़्यादा आएगी क्योंकि ऊपर कम है और इस पर ज़्यादा है इसकी वैल्यू। यहाँ थोड़ा समझने वाली बात थी, समझने वाली बात क्या है, इन्होंने क्या कहा कि P और Q दो बिंदु है, P और Q बेटा 2 पॉइंट्स हैं, और एक है जीरो कामा थ्री पर और एक है जीरो कामा माइनस थ्री पर। तो यानी इलिप्स ऐसा नहीं बन रहा है आपका, इलिप्स जो है वो इक्वेशन अगर देखा गया तो इलिप्स कैसा बना आपका, देखिए इलिप्स जो है वो इस तरीके से बना बेटा, इस तरीके से बना, इस तरीके से इलिप्स बना। तो एक पॉइंट है जीरो कामा थ्री और एक पॉइंट है जीरो कामा माइनस थ्री। बेटा आप ये समझ लो, इन्होंने कहा P कहीं भी कोई पॉइंट है और ये जो पॉइंट है ये Q है, एक, एक Q है और एक R है। तो इन्होंने क्या पूछा है, इससे इसकी दूरी प्लस इसकी दूरी, यानी QP, QP plus PR पूछा है, PR पूछा है, QP plus PR पूछा है। बेटा मैंने आपको बताया था किसी भी इलिप्स में, मेरी बात ध्यान से सुनिए, किसी भी, हाँ बस ये देख लो क्या ये वर्टेक्स है, अगर ये वर्टेक्स है तो ये होगा, तो वर्टेक्स है कि नहीं ये बात आपको जाननी जरूरी है। वर्टेक्स अगर है तब यहां हम लिखेंगे, अदरवाइज यहां देखिए ये क्या है, ये है 4 और ये है 5। तो आप देखोगे कि ए की वैल्यू 4 है और बी की वैल्यू 5 है, और जो यहाँ पे होता है जीरो कामा बी, यानी ये लिखा है जीरो कामा, अगर आप देखोगे तो जीरो कामा फाइव है यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ नीचे भी जीरो कामा फाइव है बेटा, ये zero comma five minus five हो जाएगा। यानी कि बहुत अच्छे समझिएगा, बीच में इधर जीरो कामा थ्री यहाँ आएगा, यहाँ पे आएगा और यहाँ माइनस थ्री आएगा। अब आप ध्यान रखो एफ एफ डैश, मैंने आपको एक बात याद कराई थी बेटा, किसी भी पॉइंट से उनके फोकस, अभी मैंने चेक नहीं किया लेकिन ये पक्की बात अब होना है, आप चेक कर लेना, ये आएगा, जब यहां नहीं आया तो अब यहीं पे आएगा, अदरवाइज ये बहुत लंबा हो जाता, आप सॉल्व नहीं कर पाते। तो सीधी सी बात है, ये है जो पॉइंट दिया था three comma zero and minus three comma zero, ये दिया था आपका किसका, फोकई का कोऑर्डिनेट। और फोकस से किसी भी बिंदु की जो दूरी होती है P F plus P F dash, वो होती है लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस। किसके बराबर होती है, लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस। ये है लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस। लेकिन लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस ऐसा होता है तो भैया टू ए होता है, और ऐसा होता है तो टू बी होता है। बच्चा यही कंफ्यूज होगा, बस इतना ही घुमाया था कि बच्चा क्या करेगा, टू इंटू ए कर देगा, ए की वैल्यू चार है तो कितना आएगा आठ। देखिए आठ आपके ऑप्शन में है लेकिन गलत है, आपका टू इंटू बी होगा तो टू इंटू बी की वैल्यू कितनी है फाइव, तो टू फाइव जा टेन आपका आंसर हो गया जो बी ऑप्शन है। बात समझ में आ रही है बच्चों? तो इस तरीके से क्वेश्चन घुमाया है और इतना कॉन्फिडेंस होकर जाइए। इंग्लिश और जीके का पोर्शन जो है आपका जीओटी का जो पूरा पेपर है, समझ के आइए कि भाई अगर थोड़ा हम कम भी कर पाते हैं तो कोई बात नहीं, बहुत तुक्के नहीं मारने हैं। हो सकता है मैथ्स का पेपर थोड़ा आसान कर दिया है तो जीएटी वाला थोड़ा सा लेंदी कर दे, माइंड एकदम बना के जाइएगा। अगर इन्होंने थोड़ा सा आसान किया है किसका पेपर, मैथ्स का, तो जीएटी का थोड़ा सा वो लेवल बढ़ा सकते हैं, लेकिन आपको घबराना नहीं है क्योंकि मैथ्स में आपने अच्छा कर लिया होगा, होप करता हूँ ये चीज़, क्योंकि बहुत अच्छा पेपर था, सब पढ़ाया हुआ था। आप इंग्लिश और जीएटी के सेक्शन में अच्छे से स्कोर करिए, कोशिश करिए, अगर टफ भी आता है तो भाई पचहत्तर अस्सी हो जाए बस, लेकिन अगर आप और अच्छा कर सकते हो तो और अच्छा करिए। अगर जिन बच्चों का मैथ्स का सेक्शन खराब हो गया है, वो मानते हैं कि वो पचास पचपन ही करें, तब भी अगर वो जीएटी में अस्सी के आसपास करेंगे, पचहत्तर के आसपास, तब भी उनका सिलेक्शन हो जाएगा। तो घबराना नहीं है जिन बच्चों का भी थोड़ा अटेम्प्ट कम भी हुआ है, क्योंकि पूरा पेपर बाकी है जीएटी का और आपकी मेरिट बढ़ा देगी। एक क्वेश्चन चार नंबर का होता है, बिल्कुल एकदम हौसला बुलंद करके जाना है। थोड़े बहुत सवाल गलत भी हुए हो, थोड़ा क्वेश्चन कम भी हुआ, कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब पूरा अटेंशन होना चाहिए हमारे दूसरे वाले सेक्शन पे कि नहीं भाई अब तो लड़ाई इससे है कि एक क्वेश्चन चार नंबर का होता है, मेरिट में तो यही लेकर आएगा। तो आप सेक्शन अपना क्लियर करिएगा कि इंग्लिश पे कितना टाइम, मैंने पहले बताया था बेटा चालीस से पैंतालीस मिनट आप इंग्लिश पे दीजिएगा अपना, और चालीस पैंतालीस मिनट जैसे ही बीतेगा आप उससे ज़्यादा नहीं लोगे, पैंतालीस से पचास मिनट हार्डली दिया आपने, उससे ज़्यादा आप कोशिश करना, घड़ी देखते रहना, टाइम मत देना आप। उसके बाद आपका पूरा जीके का पोर्शन है, इसमें साइंस वगैरह कर लेना अच्छे से। तो कोशिश यही करना कि पैंतालीस मिनट पचास मिनट में इंग्लिश हो जाए और उसके बाद आप दूसरे पोर्शन पे जाएं, अच्छे से केयरफुली क्वेश्चंस को रीड करें, तब आप आंसर करें, आपके लिए बहुत बेनिफिट करेगा। क्लियर है?
आप, मैंने आपको बताया पूरी फैकल्टी लाइव रहेगी, जैसे आपका क्लास ओवर होगा सारी फैकल्टीज इंग्लिश की, जीके की, अलग-अलग सेक्शन की, आज ही मैं पूरा पेपर डिस्कस करा दूंगा आपको, कोई परेशानी वाली बात नहीं। आप जब दबा के अच्छे से यानी के लिए कॉन्फिडेंस से जाइए, पेपर दीजिए। अभी अगर आपके पास समय थोड़ा सा है तो मैं आपके समय साथ हूँ। मुझे लग रहा है कि जो आपका एंट्री टाइम था वो ढाई बजे के आसपास, ढाई बजे से पेपर था शायद ना, ढाई बजे के आसपास का है। तो अभी आप जो बच्चे देख रहे हैं वो बिल्कुल देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हम आगे पेपर को थोड़ा और डिस्कस कराएंगे। मैं बस देख रहा हूँ कि कितना आसान पेपर बनाया है भाई, इतना आसान बनाया है कि मैं अब आपको कुछ कह ही नहीं सकता हूँ। अगला क्वेश्चन फिर देखिए, अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन बच्चों के लिए जो थोड़ा सा टेक्निकली नहीं सोचेंगे उनको टफ लगेगा। कैसे? जैसे इन्होंने कहा यदि रेखाएं x प्लस टू बराबर जीरो, y प्लस टू बराबर जीरो और k x plus y plus two बराबर जीरो से बने त्रिभुज का परिकेंद्र, परिकेंद्र मतलब सरकम सेंटर बेटा, सरकम सेंटर minus one comma minus two है। इसका जो सरकम सेंटर है वो minus one minus minus one है, माइनस वन माइनस वन इसका क्या है, सरकम सेंटर है। तो के का मान बताओ। अब मैंने एक बात बताई थी, ये सरकम सेंटर, आर्थो सेंटर, ये सब निकालने से पहले एक बार दिमाग में देख लो यार कि ट्रायंगल कैसा है, कहीं इक्विलेटरल तो नहीं है। इक्विलेटरल है तो सारे पॉइंट कोऑर्डिनेट के किसके किसके, centroid, ortho centre, circum centre सब कोइंसाइड कर जाता है। मैंने एक बात और बताई थी आप सभी को कि अगर वो कौन सा ट्रायंगल बन जाए, राइट एंगल ट्रायंगल बन जाए, तो जो ऑर्थो सेंटर होता है वो राइट एंगल का ही पॉइंट हो जाता है, और जो सरकम सेंटर होता है वो हाइपोटेनियस का मिड पॉइंट हो जाता है। ऐसे कई सारे ट्रिक्स मैंने आपको दिए थे। तो भैया ये लाइन और ये लाइन कुछ दिख रही है, x बराबर कुछ है, y बराबर कुछ है, थोड़ा ध्यान से सुनिए। ये भाई ये x एक्सिस है, ये y एक्सिस है, लाइन प्लॉट करके देखो, x बराबर माइनस दो, यहाँ कहीं आएगा x बराबर माइनस दो कामा जीरो है ना, तो ये लाइन ऐसे जाएगी। x बराबर कुछ होता है तो y h के पैरेलल, और फिर कह रहा है y बराबर माइनस में है, y बराबर माइनस में है, ध्यान से सुनिए, y बराबर माइनस में, तो y बराबर प्लस होता तो ऊपर माइनस है तो लाइन नीचे जाएगी कहीं। आप देखो ये दो लाइन है, ये x बराबर दो है और ये y बराबर दो है। अब इनसे ट्रायंगल बनाना है, ध्यान देना। अब एक लाइन ये कैसी है जो इस तरीके से कहीं जा रही होगी, ये ट्रायंगल बना, ये देखिए, ये ये भैया राइट नब्बे पे जब दो एक इधर पर, इसके पैरेलल इसके ये परपेंडिकुलर है, ये ऑटोमेटिक परपेंडिकुलर, ये हाइपोटेनस है, कौन सा है, hypo sorry right angle triangle है, मतलब इसका जो सरकम सेंटर होगा इसका और इसका मध्य बिंदु होगा, मध्य बिंदु होगा कि नहीं होगा बालक? तो इसका लाइन का मध्य बिंदु दिया था माइनस वन वन, और यहां से स्कोर करके और सीधा यहां पे अप्लाई करोगे, विद इन सेकंड आपका आंसर आ जाएगा। कुछ नहीं करना था, ये इसी लाइन पर है, इसी हाइपोटेनस पर होगा, यानी इसको फॉलो करेगा। तो देखो माइनस के यहाँ वन रखोगे माइनस वन प्लस वाई की जगह वन रखोगे प्लस टू बराबर जीरो, ये लो माइनस के प्लस थ्री बराबर जीरो, ये लो आपका भैया आंसर आ गया। माइनस थ्री उधर जाओगे माइनस माइनस कट गया, plus three is the right option. देखो के की वैल्यू थ्री, इसको थोड़ा सा चेक करना, प्लस माइनस कहीं कर, के एक्स प्लस वाई, के एक्स प्लस वाई, हम्म, वाई की वैल्यू माइनस वन है ना, यहाँ वाई की value minus one minus one है, ये कैंसिल हो जाएगा, माइनस के और वाई भी माइनस वन है तो माइनस वन प्लस टू बराबर जीरो, ये हो गया बेटा ना। अब देखिए माइनस के ये प्लस वन बराबर जीरो, तो के की वैल्यू इधर माइनस वन प्लस वन, के की वैल्यू वन आपकी तुरंत आंसर आ गई। तो आप देखो बेटा पेपर बहुत आसान है, लेकिन अगर आप इसका क्या निकालते, क्या निकालते, जब पूछा सरकम सेंटर, फिर इसको इस पे फॉलो कराते तो लंबा जाता, सरकम सेंटर निकालने पॉइंट मानते बड़ा लंबा चला जाता। मैंने ट्रिक बताया था भैया ट्रायंगल को पहले पहचान लो, देखा ये ट्रायंगल तो राइट एंगल ट्रायंगल है और इसका जो सरकम सेंटर होता है वो क्या होता है, कर्ण का हाइपोटेनस का मध्य बिंदु होता है। मतलब ये जो पॉइंट था वो कहाँ था, ये जो सरकम सेंटर कहाँ होगा, इसी लाइन पर होगा, तो इस लाइन को सेटिस्फाई करेगा। हमने उठा के रख दिया, बस सोचना ही था थोड़ा, सोच के आंसर निकाल दिया। सॉल्व करने बैठते तो दो से तीन मिनट लगता, सोचा पंद्रह सेकंड में लग गया। बात समझ में मेरी आ रही होगी आप सभी बच्चों को कि पेपर ऐसे ही एनडीए का घुमाता है। पेपर है बहुत आसान, टफ नहीं है, बस आपको सोच, आपकी अप्रोच, और यही जीएटी में होने वाला है, तो थोड़ा सा अप्रोच आपका टेक्निकल होना चाहिए। अगर आपने टेक्निकली पढ़ाई करी है तो बेटा, अगर आपने टेक्निकली पढ़ाई नहीं करी है तो ज़्यादा तामझाम में नहीं पढ़ो, सीधा जितना आता है उस पर लगातार प्रैक्टिस करो और कुछ ना कुछ ऐसा कर जाओगे एग्जाम में कि निकल जाएगा अगर अच्छे से पढ़े हो तो। क्लियर है बच्चों, सबको मजा आ रही होगी। सर दीपक सर की क्लास कब होती है? कौन से दीपक सर की बेटा? यहाँ दीपक सर की इस पे क्लास नहीं होती है, इस सेशन इस चैनल पे नहीं होती है बेटा, वो दूसरे चैनल पे होती है। अभी एनडीए का चल रहा है ना बेटा यहाँ पे। हिमांशी सिंह, हिमांशी तिवारी कौन है? चलो आप सभी लोग अच्छा किए होंगे उम्मीद करते हैं। पेपर कैसा गया यार, मैंने तो पूछा नहीं, एक बार कमेंट लिख के बता दो। जय हिंद सभी बच्चों को, सभी बच्चों को जय हिंद। एक बार फटाफट मैं देख लूं यार आपके कमेंट भी, क्या आपके इमोशंस हैं। मैं तो अपने इमोशंस आपको दिखा रहा हूं कि पेपर बड़ा आसान है, जरा अपने इमोशंस बताओ भाई। आप देख रहे हो कि जो क्लास में मैंने जैसे बताया था कि इस तरीके से सवाल आएगा और मेरे को उसी तरीके से सवाल है यहाँ पे, लेकिन इस सवाल को करने में आपके पसीने छूट जाते अगर ये तरीका ना पता होता तो। ये सब कुछ मैंने कराया है। शोभित पाल जय हिंद बेटा। एक बार फटाफट पेपर के बारे में बताओ, रिव्यू दो पेपर का, कैसा था पेपर, जल्दी बताओ। पेपर बहुत आसान था भाई, मैं अभी सवाल सॉल्व कराने वाला हूं, आज लाइव आऊंगा आपके सामने पूरा पेपर, आप ऐसे हंसते खेलते सारे सवाल लगाओगे। तो मैं पेपर देख रहा था, मैं पलटता जा रहा था यार कि कुछ अच्छे सवाल मिल जाए, ढंग के मिल जाए, जहाँ पे ज़्यादा कैलकुलेशन हो, नहीं मिले।
मैं आधे घंटे तक खपाया कि यार इतना आसान पेपर कैसे दे। जो हमारे पुराने बच्चे हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ भी क्योंकि टाइम नहीं है, मैं गारंटी लेता हूँ उन्होंने 80 प्लस किया होगा। बहुत सारे बच्चे कुछ उसमें एक्सेप्शन वाले हैं जो 90 प्लस चले गए होंगे। अरे रटे रटाए सवाल सब दे दिया है इन्होंने, लास्ट ईयर के सारे सवाल दे दिया है। तो घबराना नहीं है, एनडीए में पेपर दूसरा पेपर भी आसान आएगा। हमें वहाँ एग्जामिनेशन में प्रेशर होता है इसलिए समझ नहीं आता है, बस सावधानी उसी चीज़ की रखना। अगर आप 80, 85, 90 सवाल कर ले जाते हो तो I am sure कि बहुत अच्छे मेरिट में जा रहे हो। और ये मत सोचना यार पेपर आसान है तो हर बार मेरिट अभी 360 मैक्सिमम गई थी, इस बार 450 जाने वाली है। नहीं, 450 मेरिट नहीं जाएगी बेटा, वो ऐसे बैलेंस करेंगे कि आपकी मेरिट 400 के अंदर ही आएगी, ध्यान रखना। तो अगर आप 80 के ऊपर जीटी में एकदम सही कर रहे हो, फिर लगता है तुक्का मारने की जरूरत है तो मत मारना। आप 100 करो, 110 करो, लेकिन सही करो बेटा। इस बात को दिमाग में आप बैठाइएगा अच्छे से। Rishi Raj Singh sir paper simple था, बहुत सिंपल था बेटा, सच में बहुत सिंपल था। मतलब मुझे खुद बिलीव नहीं हो रहा है, मैं तो 10 साल से हूँ इस फील्ड में, तो इतना आसान पेपर आ, आ जाए, मतलब मुझे खुद नहीं बिलीव हो रहा है कि मैथ्स में इतना आसान दे दे। यार जो पुराने बच्चे हैं, जो इस बच्चे अभी मुझसे पढ़े हुए हैं, सीधा सीधा नोट्स का मैं आपको दिखाता हूँ फिर एक बार, ये नोट्स का सवाल है भाई जो मैं दिखाने जा रहा हूँ आपको। अभी आपके पास समय नहीं है, लेकिन मैं वो चीज़ तो दिखा सकता हूँ जो मैंने आपको कराया है क्लास में। देखो एक लाइन का सवाल है, बच्चा सॉल्व करे तो बैठा रह जाए, सॉल्व करता रह जाए। देखो अभी कैलकुलस के सवाल आए थे, कैलकुलस का मैं सवाल दिखाता हूं आपको। अच्छा वेक्टर का अभी पढ़ाया था मैंने। देखो मैंने आपको कहा था ए क्रॉस बी का square plus A dot B के मॉड का अगर कहीं भी स्क्वायर दिया है तो इसका मतलब होता है ए स्क्वायर बी स्क्वायर। ये मैंने लिखवाया था शॉर्टकट में कि बेटा इस बात को आप ध्यान रखना, ये बात मैंने बताई थी आपको। बस अगर ये बात आपने ध्यान रखी तो तुरंत आंसर आने वाला है। देखो आज क्वेश्चन क्या दिया है, कह रहा है इसकी वैल्यू 144 है, यहाँ 144 रख दिया, लो 144 दी थी। कहा मॉड ए की 4 है तो मॉड ए की 4 रख दिया, चार चौक सोलह हो गया। तो कह रहा है बी बताओ, भैया बी स्क्वायर हो गया, ये लो इसके नीचे आ गया, तो कितना हुआ 144 बटे सोलह बराबर बी स्क्वायर, तो सोलह नवैया एक सौ चवालीस, तो बी की वैल्यू 3। देखो एक लाइन में कराया हुआ सवाल बेटा क्लास का है, एक लाइन में वेक्टर का सवाल, ऐसे वेक्टर का कहा है कोप्लेनर है, जब कोप्लेनर होता है तो तीनों का मॉड अभी जीरो कर देते हैं। अभी मैं सारे सवाल कराऊंगा, ये सब इतने आसान सवाल कैसे दे सकता है भैया, ये इतने आसान सवाल हम कैसे मान सकते हैं। ये देखो लिमिट का, अगर आप थोड़ा दिमाग लगाते विद इन सेकेंड आंसर लगाते, कैसे देखो जरा, लिमिट का सवाल इन्होंने पूछा x tends to zero, बच्चों वाला सवाल, sine x log one minus x upon x square है। भाई थोड़ा सा इसको अलग करके देखो, अगर मैंने सीधा रूल लिखवाया है, सीधा पढ़ाया हुआ है, अगर थोड़ा सा आप अलग करके इसको करते हैं तो ये लॉग वन माइनस एक्स है और नीचे एक्स है, कुछ सॉल्व ही नहीं करना था बेटा इस सवाल में। देखो इसकी वैल्यू वन होती है और इसकी वैल्यू माइनस वन होती है, लो माइनस वन आंसर। ऐसा सवाल भी पूछना चाहिए था यूपीएससी को, नहीं पूछना चाहिए था।
ये तो उन बच्चों के लिए जो अभी जस्ट ट्वेल्थ पास करके आए यार, वो तो फटाफट कर ले जाएंगे, जो कहीं कुछ भी ना पढ़े हो एनडीए की वो भी कर ले जाएंगे। ये सब कराया है क्लास में, डिस्कस कराया है बेटा, ये सारी बेसिक बातें हैं। और देखो एक देखो और थोड़ा सा घुमाया, घुमाया है केवल आपको, बस ध्यान रखना। ये देखो इन्होंने कहा के इंटू, मैंने कहा था ना हमेशा एक ऑर्डर और डिग्री पे सवाल आता है। मैं क्वेश्चन का यहाँ पे कंक्लूजन दे रहा हूँ, डिस्कशन कर रहा हूँ, अभी सोल्यूशन नहीं दे रहा हूँ, मैंने इसलिए डिस्कशन लिखा था उसमें, ताकि आप और ज़्यादा कॉन्फिडेंट होके जाओ कि भाई यूपीएससी का मतलब कुछ है नहीं दूसरे पेपर में, कॉन्फिडेंस है आपको झंडा गाड़ना है, ध्यान रखना। देखिए k d y by d x equals to, ये इंटीग्रेशन लगा दिया इन्होंने। अब one plus d y by d x, one plus d y by d x का यहाँ स्क्वायर है और whole power two by three, whole power two by three. अब इन्होंने कहा ऑर्डर और डिग्री बताओ, ये वाला नया लगा दिया इन्होंने, यहाँ इंटू डी एक्स कर दिया, ये नया कर दिया। बच्चा कहेगा d y by d x अकेले तो है, जब d y by d x है तो ऑर्डर तो हमेशा वन होनी है, गलत, यही तो गलत हो गया। कैसे भैया, जब इंटीग्रेशन लगा है आपको पता है एक बार डिफ्रेंशिएशन करते हैं और फिर वापस लौटते हैं तो वही रिजल्ट मिल जाता है। मतलब एक फंक्शन का इंटीग्रेशन अगर हम करें तो डिफरेंशियल मिल जाता है, और डिफरेंशिएशन का जो फंक्शन आता है अगर उसका इंटीग्रेशन करें तो फंक्शन मिल जाता है। तो मतलब अगर इसका हम डिफरेंशिएशन कर दें तो ये सिंबल हट जाएगा। डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन एक दूसरे के उल्टे होते हैं, तो अगर मैं यहाँ डिफरेंशिएशन कर दूं तो इसका, इसका सिंबल हट जाएगा, इंटीग्रेशन हट जाएगा। तो भैया इधर किया तो इधर भी तो करना पड़ेगा, हमें इधर भी डी बाई डी एक्स करना पड़ेगा, किसका, k d y by d x का, किसका करना पड़ेगा, के। अब इधर देखो सिंबल हट गया तो one plus d y by d x की पावर स्क्वायर है और यहाँ पावर ऊपर क्या है, टू टू जा फोर हो जाएगा ना, ये पावर होल है ना बेटा, ये तो टू जा फोर बाई थ्री हो जाएगा। देखो एक बार, पावर होल नहीं है, पावर होल नहीं है, ये अलग है तो इसको अलग रखो। ये वन प्लस, जरा मैं दोबारा लिख लेता हूँ कंफ्यूज ना हो, one plus d y by d x, यहाँ स्क्वायर है इस पे और होल है आपका टू बाई थ्री, ठीक। अब इसका जब आप करोगे डिफ्रेंशिएशन बेटा ये क्या आने वाला है, ये d two y by d x two आ जाएगा, सेकेंड ऑर्डर। और मैंने कहा था फ्रैक्शन नहीं हो सकती तो नीचे वाला इधर ले आओ, थ्री हो जाएगा, one plus d y by d x का यहाँ स्क्वायर है और फिर होल स्क्वायर है। भाई इससे क्या मतलब है, यहाँ तो ऑर्डर एक ही है, ऑर्डर जब एक होती है तो और पावर कितनी भी हो, पावर कितनी भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता है, डिग्री नहीं मानी जाती है, डिग्री उसकी मानी जाती है जिसका ऑर्डर ज़्यादा होता है। तो भैया ऑर्डर किसका ज़्यादा है, दो, भाई जिसका ज़्यादा डेरिवेटिव है ऑर्डर जिसका, डिग्री वही मानी जाएगी, तो ऑर्डर दो डिग्री तीन, B is the right option. बहुत बच्चा इसको एक मार देगा स्टार्टिंग में और तुक्का गलत कर देगा, ध्यान रखना इस बात को बेटा। तो अभी हम बहुत अच्छे से शाम को जब आप फ्री होंगे एकदम तो पेपर को बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं, कुछ नहीं था पेपर में। ये देखो अब बताओ, ऐसा सवाल भी पूछना चाहिए था यार, मैं मार्कर में एक्चुअली आदत इसमें थोड़ी सी वो नहीं थी ना, तो डस्टर ढूंढना पड़ता बार बार कि डस्टर कहाँ है। देखो इस सवाल को अगर आपके पास ट्रिक नहीं होता, और मैंने आपको ट्रिक लिखवाया है बालक, इस क्वेश्चन का ट्रिक अभी बताया है जब पाँच सात दिन पहले इंटीग्रेशन पढ़ाया तब। वो ट्रिक क्या थी? ट्रिक थी बेटा, देखो जरा, मैंने बताया था आपको कि अगर tan की पावर एन एक्स है, जीरो से पाई बाई फोर होनी चाहिए लिमिट, ये बात मैंने बताई थी, डी एक्स है प्लस जीरो से pi by four tan n minus two d x है, तो इसका आंसर होता है one upon n minus one. क्या होता है? One upon n minus one. ये लिखवाया था मैंने, कहा था मोस्ट टेंटेटिव है, आप मेरा वीडियो उठा के देखना, अभी मैंने कोई प्राइवेट नहीं किया है। कैलकुलस का जो उसमें मैंने डेफिनेट इंटीग्रेशन का लिखा था और मैंने वही बात बताई थी वहां पे और कहा था इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, आ सकता है। देखो आया इसी पे सवाल सीधा वन अपॉन, अगर इस पैटर्न को फॉलो, देखो भैया एन यहाँ है तो यहाँ दो कम होना चाहिए, यहाँ तीन है तो दो कम होकर कितना हुआ, एक ही तो है, और देखो जीरो से पाई बाई फोर, जीरो से, तो आंसर क्या होना है, one upon n minus one, one upon n कितना है, three minus one, one upon two is the right option भाई, one upon two is the right option. देखिए सेवेंटी नाइन का बी ऑप्शन है। ट्रिक लिखवाई थी मैंने, आपका मेरा वीडियो इसी यूट्यूब चैनल पे पड़ा है, उसमें इंडेफिनिट और डेफिनेट के नाम से पड़ा है, जाके देखना। ये ट्रिक बताई थी और कहा था बेटा इस पे सवाल आ सकता है, और देखो सवाल, मैं ये नहीं कह रहा हूँ मेरे कहने से आ गया, लेकिन वो इंपॉर्टेंट चीज़ें जो मैंने डिस्कस कराई थी वो सारी चीज़ें आपके एग्जाम में आ गई, इससे आपका पेपर बहुत आसान हो गया। क्लियर है बच्चों? पेपर से गया सर, क्या नहीं समझ? जितेंद्र कुमार क्या कहना चाहते हो बेटा? बेटा दीपक सर का जो है, कौन से दीपक सर, हिंदी वाले दीपक सर, हिंदी वाले दीपक सर या जो आपके रीजनिंग वगैरह पढ़ाते हैं, मैथ्स पढ़ाते हैं, एक बार नाम लिख के दो। दो दीपक सर हैं जो हिंदी पढ़ाते हैं बेटा, वो वॉरियर्स अड्डा पे आते हैं, ठीक है। आप वॉरियर्स अड्डा भी चैनल आएगा, आप यूट्यूब पे सर्च करके उसको सब्सक्राइब कर लो, उस पे आएंगे। जो दूसरे दीपक सर हैं आपके, वो दोनों पे आते हैं, वॉरियर्स अड्डा पे भी आते हैं, डब्ल्यू डी एस सोल्जर पे भी आते हैं, और इस पे भी कभी कभी आते हैं, और मैं तीनों पे आ जाता हूँ कभी कभी, ठीक है, ध्यान रखना इस बात को। तो बच्चों आप सबको क्लियर हो रहा होगा कि पेपर एकदम अच्छा था। सर गेट कब होगा? गेट अभी होगा, आपका टाइम है उसमें, पेपर अभी तो यूपीएससी देगी ना आपको गेट का। ये तो एक और बहुत आसान सवाल, ये देखो मैंने एक ट्रिक और दी थी बेटा, एक ट्रिक और दी थी, कैलकुलस में ही दी थी, और आपके सीधा उसी ट्रिक पे एग्जाम में सवाल आया है बेटा। जरा देखो, मैं देख रहा हूँ आपके सामने ट्रिक रख रहा हूँ। मैंने एक बात बताई थी, किसी का इंटीग्रेशन करना हो और एक्स हो, एक्स हो और यहाँ पे एफ डैश एक्स हो, ध्यान से सुनना मेरी, और फिर प्लस एफ एक्स हो, ये एक साथ हो, इसका पूरा डी एक्स करना हो, तो आंसर होता है x f x f dash x plus c. ये डायरेक्ट मैंने आंसर बताया था आपको, x f x plus c, f dash x नहीं, एफ एक्स एक्स प्लस सी, ये डायरेक्ट आंसर बताया था। देखिए एक सवाल आया है भैया इस पे, अभी मैंने देखा था जल्दबाजी में, ये देखिए ई की power log x plus sine x, थोड़ा घुमाया है, पहचानना पड़ेगा, इंटू कॉस एक्स। जानते हो ई की पावर लॉग कुछ भी हो, बेस कुछ नहीं, ई है बेटा, बेस क्या है, बेस ई है, तो ये गायब हो गया, ये क्या हो गया, गायब हो गया। देखिए जरा कॉस को अंदर मल्टीप्लाई कराओ तो ई क्या होगा, ये एक्स हो जाएगा ना, एक्स हो जाएगा, एक्स फिर कॉस एक्स और प्लस यहां साइन एक्स है तो साइन एक्स कॉस एक्स आया, थोड़ा सा चेंज किया है और आपका आंसर आपके लाइन पे लगा हुआ है, आपका आंसर आपके लाइन, थोड़ा सा दिमाग लगाना है और ऑप्शन, अदरवाइज इसको आईलेट से करते बहुत लंबा जाता। जो मैंने तरीका बताया था अगर वही यूज करते तो आपका तुरंत आंसर आने वाला था बालक, कुछ करना ही नहीं था। अरे बहुत सारे आसान आसान क्वेश्चन है बेटा, इतने आसान है कि अब मैं क्या बताऊं। ये देखो रिपीटेड सवाल है ये, ये जो मैं अगला क्वेश्चन लिखने जा रहा हूँ, हालांकि यूपीएससी इतना सवाल रिपीट नहीं करता है, पता नहीं क्यों इस बार इतना क्वेश्चन रिपीट कर दिया इन्होंने, कभी भी इतना क्वेश्चन रिपीट नहीं होता बेटा यूपीएससी में। देखिए ये वाला रिपीटेड सवाल है इंटीग्रेशन का, आपने हजार बार घर पे लगाया होगा, x की पावर एन प्लस वन, इससे बिलोंगिंग ऐसा सवाल भी आया था वन अपॉन एक्स, यहाँ था x की पावर सेवन प्लस वन, हम लोगों ने इसको डिस्कस भी किया था और हमने इसका डायरेक्ट फॉर्मूला भी बताया था कि बेटा इसको हम अगर एन हो तो इससे फॉर्मूला ही पूछ लिया डायरेक्ट, ऐसा भी हो सकता है, ध्यान रखना इन सब बातों का बेटा। ये देखो अब बताओ, अब मैं क्या कहूँ, जब बातें जो बोलो वही चीज़ें हो रही हैं तो मैं कुछ कह ही नहीं सकता हूँ। जो बच्चे देख रहे होंगे वीडियो, अब मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ। कह रहा है sine x into cos x का मैक्सिमम वैल्यू बताओ। अच्छे अच्छों की हालत खराब हो जाएगी अगर फार्मूला लगाने बैठेंगे। एक लाइन का सवाल था, क्या करना था, टू का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना था, साइन टू एक्स हो जाए हाफ साइन टू एक्स हो गया। देखो मैंने आपको बताया था साइन में जो सबसे बड़ी वैल्यू होती है वन होती है और सबसे छोटी माइनस वन, यानी साइन एक्स की वैल्यू वन से वन बिलोंग करती है, माइनस वन से छोटी नहीं हो सकती, वन से बड़ी नहीं हो सकती। अब एंगल पे कोई नहीं फर्क, मैंने कहा था साइन में एंगल कुछ भी रख दो, दस बीस तीस चालीस डिग्री पचास डिग्री एक हज़ार दो हज़ार तीन हज़ार कुछ भी रखो, अगर मैक्सिमम कहा है तो पूरी वैल्यू मैक्सिमम लेंगे, वन लेंगे। अगर मिनिमम कहा है तो माने, क्योंकि एंगल तो कहीं भी घूमो, किसी क्वाड्रेंट में घूम रहा है ना, एंगल से मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो ये मैक्सिमम पूछा है तो हाफ इंटू वन बराबर हाफ, देखो आपका आंसर आ गया, C is the right option.
बात सभी को समझ में आ रही है बालक, बहुत बहुत आसान पेपर था आप सभी बच्चों का, और मुझे लगता है आप सभी ने बहुत अच्छा किया होगा। और ये देखो cot inverse x, cot inverse x के सापेक्ष टेन इनवर्स एक्स का अवकलन पूछा है, तो इसको y मानते और इसको z मानते। इसका अवकलन क्या है भाई, d y by d x, इसका होता है one upon minus one upon one plus x square, और इसको डिवाइड करना था इससे, इसका one upon one plus square होता है, ये कट के माइनस वन आंसर हो गया। एक लाइन का सवाल, minus one, A option is the right option. ये देखो फिर पूछा, इसी पे फिर सवाल पूछा, आपको दिमाग लगाना था, आपका आंसर आ जाता भाई। भैया देखो क्या हुआ, जरा देखो बच्चे भी चले जाएंगे वरना। हाँ आ गया आ गया। कितने बजे से दूसरा पेपर है जरा लिख के बताओ आप लोग। देखिए three cos A plus pi by three, अब इसने कहा है कि इसकी कैसे न्यूनतम वैल्यू बताओ। अब कॉस की वैल्यू न्यूनतम, ये भी माइनस वन से वन होता है, माइनस वन सबसे छोटी होती है, सबसे बड़ी वन होती है, ना माइनस वन से छोटी हो सकती है ना बेटा वन से बड़ी हो सकती है, जानते हो सभी लोग। तो एंगल कुछ भी हो डजेंट मैटर, कॉस है एंगल कुछ भी हो, आगे पीछे नहीं, एंगल की बात कर रहा हूं, एंगल कुछ भी हो मैक्सिमम मिनिमम कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो मिनिमम वैल्यू इसकी माइनस वन है, तो three into minus one answer minus three. एक देखो एक लाइन में आंसर है बालक, एक लाइन में आंसर है। बस आपको समझना था, आपको कॉन्सेप्ट समझना था, अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर था तो आप कर ले जाते। फाउंडेशन कोर्स अभी कोई भी कोर्स ऑफलाइन स्टार्ट नहीं हुआ है, सारा ऑनलाइन स्टार्ट हुआ है बेटा। ढाई बजे से जाना है ना बेटा अभी, तो एंट्री ढाई बजे से है कि कितने बजे से एंट्री है, जरा एंट्री टाइम बताओ। एंट्री ढाई बजे से है कितने बजे से है, एक बार एंट्री टाइम बताओ, उसके हिसाब से हम बाइंड अप करें। अरे भैया बहुत आसान पेपर है, अभी मैं सारे क्वेश्चंस आपको एक लाइन से लाऊंगा और फिर देखना। मैं क्या मैं बताऊं यार, कुछ सवाल छोड़ना होता है, मैंने पहले ही बताया था आपको, दस पंद्रह बीस सवाल ऐसे दिखते हैं, छोड़ो, बाकी तो फटाफट कर ले जा रहे हो। ढाई बजे एंट्री टाइम है ना आप लोगों की, इसमें अभी कितने बच्चे पेपर दे रहे हैं, जरा हाथ खड़ा करो, मतलब जय हिंद लिखकर भेजो। अगर आप वही बच्चे हो तब तो मैं पढ़ाऊं, अगर बाहर के बच्चे देख रहे हैं जो पेपर नहीं दिए तो साथ में डिस्कशन करेंगे। अगर आप अभी पेपर देने जा रहे हो, आप एस्पिरेंट हो, आज एनडीए का फर्स्ट पेपर दिए हो, तो जय हिंद लिखकर भेजो। देखिए कितने बच्चे ऐसे हैं जो अभी पेपर दिए, फिर दो चार सवाल और आपको समझा दूं। अच्छा जैस जैस है पेपर दिए, तो मैं कुछ क्वेश्चंस और भी दिखा देता हूँ कितने आसान हैं आपके, है ना, थोड़ा आपको अच्छा लगेगा कि इतना आसान भी पेपर आ सकता है। इंडियन आर्मी टी एस 44 का सिलेबस, भाई टी एस 44 का कोई सिलेबस नहीं है, रिटन एग्जामिनेशन नहीं होता है टी एस में। टी एस में केवल एस एस बी इंटरव्यू होती है आपकी, और एस एस बी इंटरव्यू का सेम पैटर्न है, चाहे एनडीए का हो, चाहे सी डी एस का हो, चाहे एफ कैट किसी का हो।
चलो चलो भैया कुछ बातें और भी कर लेते हैं। लॉग का कुछ सवाल है और कुछ सवाल इन्होंने दिया है बाइनोमियल थ्योरम। आप बाइनोमियल थ्योरम जो मेरा आ, वीडियो पड़ा हुआ है एक बार उठा के देखना बेटा, और एक बार दिमाग से इस सवाल को घर पे बैठ के करना। और बहुत मैं ये कहना चाहता हूँ कि इससे आसान पेपर आपको आज के कॉम्पिटिटिव माहौल में नहीं मिलने वाला है। तो सीधी सी बात, मुझे थोड़ा सा डर लग रहा है, मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, मैं आपको सचेत कर रहा हूँ कि गलतियाँ कम करना। अगर पेपर थोड़ा लेंदी लगे आपको, और लेंदी किस में बनाएंगे वो, वो हिस्ट्री में बनाएंगे, ज्योग्राफी में बनाएंगे, साइंस का कुछ पोर्शन बहुत डीप डाल सकते हैं, तो आप उतने ही क्वेश्चन को छूना बेटा, क्योंकि वहाँ पे आपका क्या होता है, इमोशनल कंट्रोल नहीं रह जाता है अपने आप पे, आप जल्दबाजी करने लगते हो। क्या अरे भाई लाइन पढ़ा, ये तो सर ने पढ़ाया था, ये तो सर ने पढ़ाया था, मैथ तो है नहीं कि कैलकुलेशन करोगे, आपका आएगा तब आप दोगे आंसर, ऐसा तो है नहीं मैथ्स के केस में, उसमें उसके केस में। तो यहाँ पे क्या करना है कि जब आप क्वेश्चन करें तो एग्जैक्ट श्योर आंसर लगाएं। पेपर कभी-कभी जल्दबाजी में हम 150 में 120, 25, 30 मार देते हैं, आधे उसमें कंफ्यूजन वाले मार देते हैं। तो अगर आपको 30% 40% तक कंफ्यूजन वाले हैं, सब छोड़ दो बेटा, कोई जरूरी नहीं 130 करने का। अगर आप 80, 85, 90 कर ले जा रहे हो बहुत है बेटा। इस बात को सभी ध्यान रखना, पेपर देते समय इस बात को ध्यान में रखना है आप सभी बच्चों को। क्लियर है? बहुत आसान पेपर था। आज मैं पूरे 120 सवाल का शाम को महायुद्ध लेकर आऊँगा आपके सामने। आप देखोगे यार सर ने तो क्लास में कराया था, ये ट्रिक्स थी, कोई कंफ्यूजन नहीं है। ऐसे ही इंग्लिश वाले सर आएंगे और जीएस वाले सर, सारे सर लोगों को मैंने सचेत कर दिया है, जो अभी अवेलेबल नहीं है उनकी जगह पे दूसरे सर आपको आज एक्सप्लेन करवा देंगे, लेकिन आज आपकी आंसर की वगैरह मैं बना के दिला दूंगा सारी चीज़ें, बिल्कुल परेशान नहीं हुई। तो ध्यान रखिएगा बच्चों, जो भी अभी पेपर देने जा रहे हैं, थोड़ा सा लेंदी पेपर हो सकता है, ये माइंड बना के जाइएगा। पेपर को पढ़ते समय केयरफुल होके पेपर पढ़िएगा, जल्दबाजी मत करिएगा, क्योंकि मैथ्स का सेक्शन बहुत टफ नहीं था। हर एक बच्चा 60 65 50 60 हर एक बच्चा कर सकता था, और जिसने पढ़ा था अच्छे से वो 75 80, जिसने और अच्छे से पढ़ा था वो आराम से 90 कर सकता था। इस पेपर को देखकर मुझे यही लगा है। कुछ क्वेश्चंस थे यार थोड़े छोड़ने वाले, वो छोड़े जाते हैं, लेकिन अप्रोच कैसी जो मैंने बताया अभी, मेरे जैसी अगर अप्रोच है, इस तरीके से आपने ट्रिक पढ़ा है, तब तो आप 80 90 करोगे। लेकिन अगर आपने केवल फॉर्मूला रटा है, फिर मैक्सिमम वैल्यू निकालने का फॉर्मूला, मिनिमम वैल्यू, कैलकुलस का फॉर्मूला आईलेट लगा रहे हो, एक भी सवाल देखा आपने, मैंने कम से कम 10-15 सवाल बताया, कैलकुलस के बड़े-बड़े सवाल थे वो, लेकिन ट्रिक वाइज हो गए, क्योंकि वो ट्रिक मैंने आपको बताई है, मैंने लिखवाई है कि बेटा ऐसा है तो ऐसा होता है, आप इतना समझ लो, और आ गया भाई, और आता है पेपर में। ये एक्सपीरियंस एक दिन का नहीं था, ये 10 सालों का था। तब मैंने वो चीज़ें बताई और लिखवाई और कॉन्फिडेंस के साथ बोलता था कि इसको मत स्किप करना। एक बार थ्योरी जरूर दिमाग से निकल जाए, लेकिन जो ट्रिक लिखवा रहा हूँ बेटा ये दिमाग से ना निकले, क्योंकि सीधा सीधा सवाल मिलता है और आपके सामने सीधे सीधे क्वेश्चंस मिल रहे हैं। ना विश्वास हो जो नए बच्चे हैं, मेरा वीडियो पड़ा है, अभी वीडियो जाके यूट्यूब पे देख लेना रात में आज, ठीक है।
चलो भैया, एबल के अक्षरों को व्यवस्थित करने के ऐसे तरीकों की संख्या जिसमें स्वरों को सम स्थान प्राप्त हो। बताओ, इससे आसान भी कुछ होगा क्या? कुछ कह ही नहीं सकते हम, कहें क्या? उम्मीद नहीं थी कि इतने लॉकडाउन के बाद इतना आसान पेपर देगा। बच्चा छः महीने से तैयारी कर रहा है, बैठा है घर में, और पहले भी तैयारी था, तो इतना आसान पेपर। देखिए इन्होंने कहा able, A B L E, कितने हैं स्थान? एक दो तीन चार स्थान है। ध्यान सुनिए, तो इन्होंने क्या कहा, स्वर को हमेशा कहाँ बैठाओ, स्वर को हमेशा जो वॉवेल है, वॉवेल जो है वो हमेशा सम स्थान पे आए। ये पहला स्थान है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, ये चौथा है। बहुत अच्छे समझिएगा, पहला दूसरा तीसरा चौथा। तो स्वर हमेशा सम स्थान, यहाँ बैठेगा यहाँ बैठेगा। तो कितने स्वर हैं, कितने स्वर हैं, जरा ध्यान से सुनिए, ए और ई। तो दो को किसी को यहाँ एक बैठा दो तो दो तरीका होगा, दो तरीका है, ध्यान देना। और एक बचेगा तो इसमें एक तरीका, इस स्वर को बैठा दिया टू इंटू वन तरीके से, एक स्वर यहाँ बैठ गया एक यहाँ। अब वॉवेल बैठाने की बारी है, तो वॉवेल भैया यहाँ भी बैठ सकता है, वॉवेल यहाँ भी बैठ सकता है, यहाँ भी, और वॉवेल तीन जगह बैठ सकता है। लेकिन वॉवेल है कितने, सॉरी कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट कितने हैं, कॉन्सोनेंट बैठा, वॉवेल तो यहाँ बैठा दिया, कॉन्सोनेंट यहाँ यहाँ और यहाँ बैठ सकता है, तीन जगह है, लेकिन है कितने, दो ही तो। तो पहले सिलेक्शन करना पड़ेगा, ये बात ध्यान रखना था कि तीन जगह में से कोई दो जगह पे बैठेंगे तो थ्री सी टू, पहले हम उस जगह को सेलेक्ट करेंगे और फिर अरेंज करना है, तो दो है तो फैक्टोरियल दो तरीके से कर देंगे। और भैया ये दो था ही आगे, तो देखिए थ्री सी टू का मतलब थ्री सी वन होता है, और ये टू है और ये भी टू है, तो ये थ्री हो गया इंटू टू हो गया इंटू टू हो गया, थ्री टू या सिक्स, टू या ट्वेल्व। देखिए आपका आंसर, जरा इसको देखिएगा, कहीं कैलकुलेशन का तो मिस्टेक नहीं हुआ, एक बार चेक करिए इसको, दो दूनी चार दूनी आठ, हाँ इसका इस तरीके से हो जाएगा थ्री सी टू, तीन जगह तीन में से दो को सेलेक्ट कर लिया। अभी इस पर हम और अच्छे से डिस्कशन करेंगे, मैंने आपको समझाया, अभी कोई आंसर मैच कर रहा हो ना कर रहा हो कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन जो क्वेश्चन था जिस तरीके से एग्जाम में पूछा गया है, मैट्रिक्स वगैरह का तो सीधा सीधा सवाल वैसे ही पूछ लिया गया है, कुछ करना ही नहीं था बेटा। हाँ ट्रिग्नोमेट्री वो वाली नहीं पूछी है जो डायरेक्ट आप देखकर टिक कर दो, थोड़ी सी लेंदी करी है ट्रिग्नोमेट्री को इन्होंने, ठीक है, थोड़ा सा लेंदी बनाया है ट्रिग्नोमेट्री को, लेकिन टफ नहीं है। थोड़ा अगर आपका कॉन्सेप्ट मजबूत है, थोड़ी आपके पास ट्रिक्स हैं तो आप कर ले जाओगे, घबराने की कोई भी बात नहीं थी, बस थोड़ा सा समझना था बेटा।
पेपर मैंने अच्छे से देखा था, उसके बाद ही आया हूँ, और फिर भी मैं पेपर वही देख रहा हूँ आपके सामने, मेरे पास सामने पेपर रखा हुआ है। और काफ़ी सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो ट्रायंगल वगैरह से रिलेटेड हैं और बहुत आसान है। कॉन्सिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट वगैरह के हैं, इन सारों को कराऊंगा। कॉस अड़तालीस माइनस कॉस ट्वेल्व की वैल्यू पूछ लिया है, मैंने आपसे कहा था ध्यान रखना इनकी वैल्यूज़, और मैंने सीक्वेंस दिया था पंद्रह प्लस पैंसठ का, पंद्रह प्लस पचहत्तर का सीक्वेंस दिया था। ऐसे ऐसे इनके सीक्वेंसेस मैंने कहा था एक बार इसको देख लेना, और देखो एक सवाल वहाँ से भी आ गया। ये बात मैंने कही थी आपको, मेरे वीडियोज में पढ़े हैं, आप एक बार देखना बच्चों जाके, ठीक है। तो आ, बस आज का जो एनालिसिस है आप सभी बच्चों का, मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि जो ये देखिए ये सवाल अब करने बैठो तो एक सेकंड का है, अगर समझ गए तो, अगर नहीं समझ गए तो भैया लगा के दिमाग ऑप्शन पुट मेथड। कुछ लोग कहते हैं ना कि ऑप्शन मेथड से करो, इस सवाल को अगर ऑप्शन मेथड से करने बैठोगे तो थोड़ा लॉन्ग लगेगा, समय लगेगा, लेकिन बेसिक से तो करोगे तो तुरंत हो जाएगा बेटा। देखिए जरा, sine x plus sine y equals to cos y minus cos x, तो पूछा है और कह दिया है जीरो से y और x दोनों, यहाँ y आगे है और x पीछे है, और फिर पाई बाई टू, मतलब जीरो से पाई बाई टू के बीच में x y दोनों है और y बड़ा है x छोटा है, इसके कहने का मतलब। तो कह रहा था tan x minus y by two की वैल्यू बताओ। इतना आसान है, लेकिन इसमें बच्चा दिमाग लगाया, कहीं ऑप्शन मेथड जो है यहाँ पे एंगल पुट करके देखो कौन बराबर दे रहा है। तो यहाँ जब साइन कॉस का दोनों है और ये प्लस माइनस है तो हो सकता है आप जल्दी एंगल वेरीफाई ना कर पाओ। अरे भैया फार्मूला तो पढ़े थे, कुछ नहीं करना है, फॉर्मूला बेसिक सा फॉर्मूला इधर इरेज करता हूँ, देखिए आपके सामने बेसिक सा फॉर्मूला, भाई कुछ भी नहीं था, बेसिक सा फॉर्मूला आपको लगाना है, आपका आंसर तुरंत आ जाएगा। देखिए sine C plus sine D क्या होता है, two sine C plus D, two sine x plus y by two into cos x minus y by two, यही होता है formula. Cos C minus cos D क्या होता है, टू कॉस, कॉस होता है क्या, साइन होता है, जब माइनस लग जाता है दोनों साइन होता है, भूलना नहीं है, यही बस यही गलत होता है, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। मेरा माइक छूट गया है तो लगा लूं भैया। टू, यहाँ देखिए cos C minus cos D, two sine, two sine C plus D यानी एक्स प्लस वाई हो जाएगा, और कॉस करेंगे तो D minus C, C minus sorry cos नहीं होता है यहाँ पे, साइन होता है, यहाँ पे लिख दिया जल्दी से, साइन में ही होगा, और साइन में क्या होगा डी माइनस सी, तो डी है ये, यहाँ देखिए, यहाँ पे x minus Y करते हैं, y minus x ना करके x minus Y हो जाएगा। क्या हो जाएगा, x minus Y हो जाएगा बेटा बाई टू। तो देखिए टू से टू कैंसिल हो गया, x plus Y से x plus Y cancel हो गया, इसको भैया इधर चले गए लेकर, ले जा सकते हो कि नहीं ले जा सकते हो? देखिए तो इधर वन बचेगा और उधर है sine upon cos tan x minus y by two. और पूछा क्या था, what is the value of tan x minus y by two, यही वैल्यू तो पूछी, tan x minus y by two की वैल्यू वन है, कुछ नहीं, केवल सीडी लगाना था बस। यहाँ ऑप्शन मेथड करने लगते हो, यही गड़बड़ कर देते हो, फटाफट कर दो आंसर आ जाएगा। द्विघात समीकरण का है कॉट अल्फा और कॉट बीटा इसके मूल है, तो कॉट अल्फा प्लस कुछ नहीं करना था, बेसिक सा सवाल। इस पे टेन अल्फा टेन बीटा पे आ चुका था एनडीए में, कॉट अल्फा पे दे दिया, cot alpha plus cot beta निकालते हैं, sum of roots, cot alpha into cot alpha product of roots, और फॉर्मूले में रख देते, तुरंत एक विद इन सेकंड आंसर आ जाता। गुणोत्तर श्रेणी का है, P square Q square R square गुणोत्तर श्रेणी में है, तो इससे स्टेटमेंट पहला स्टेटमेंट पी क्यू आर क्या गुणोत्तर श्रेणी में होगा, पूरा लिखवाया था, बताया था, क्लास में पढ़े थे, तो ऑनलाइन में तो अभी समय इधर दस पंद्रह दिन में नहीं मिल पाया था, लेकिन ऑफलाइन में एक एक बात बताई थी मैंने। फिर उनका मल्टीप्लाई कर दिया, एल एन लॉग लगा दिया, उसके लॉग पी कर दिया, लॉग क्यू लॉग एन, ये सीधा सीधा उठा के कॉन्सेप्ट पूछा हुआ है, अगर कॉन्सेप्ट आता है तो आप तुरंत कर ले जाएंगे। ठीक है बच्चों, तो उम्मीद करता हूं कि आपको बातें समझ में आई होंगी, एक बार दोबारा कॉन्फिडेंस आया होगा एग्जाम देने का कि अब पेपर बहुत नॉर्मल आता है, यूपीएससी बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। पहली बार अगर पेपर दे रहे हो डरना नहीं है, घबराना नहीं है। आपने देख लिया मैथ का पेपर, इतने दिन से डर रहे थे, घबरा रहे थे, पेपर आया कितना कुछ, मतलब खोदा पहाड़ निकली चुईया। अगर देखा जाए तो जितनी मेहनत करवाई यूपीएससी ने, उस लेवल का पेपर इन्होंने नहीं सेट किया। इन्होंने तो रिपीटर सवाल उठा के दे दिए, बीस से पच्चीस सवाल आप टेन ईयर्स के लगाना, बीस से पच्चीस सवाल रिपीटर है टेन ईयर्स में से सीधा सीधा कॉपी है, और पंद्रह बीस सवाल आप प्रैक्टिस से सीधा कॉपी पा जाएंगे। और अगर शॉर्टकट आपको आते हैं तो पंद्रह बीस पच्चीस सवाल सीधा शॉर्टकट मिल जाएगा। कितने सवाल हो गए आप खुद देख लो, कितने सवाल हो गए, साठ पैंसठ तो वैसे ही चले गए। तो जो उम्मीद थी हमारी उतना टफ नहीं है, बस आप अच्छे से जीटी का पेपर अटेम्प्ट करना, केयरफुल होके पेपर जरूर पढ़ना, इंग्लिश में कंफ्यूजन ज़्यादा होती है तो अपने सेंस को यूज़ करना, प्रेशर नहीं लेना है। जो सर लोगों ने पढ़ाया, जो आपको चीज़ें आती हैं उस पर फोकस करिए और अच्छे से दीजिए। मुझे उम्मीद है कि आपका पेपर बहुत बेहतर जाएगा। एक बार फिर मैं दोबारा से आप सभी को आपके पेपर की ढेर सारी शुभकामनाएं। गुड लक, जय हिंद, जय भारत।